इस वीडियो नगर तेरे अंदर आग नहीं लगाई ना तो डिसलाइक मारके चैनल को छोड़ देना पर अगर आग लगी ना तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना So let's start the video एक बंदे को उसकी कंपणी बेचने के बाद 1000 करोड मिला था उसने वो सारा पैसा अलग-अलग बिजनस में लगा दिया और खुद रेंट से रहने लगा कोई पागली कर सकता है न ऐसा क्योंकि कोई नॉर्मल इंसान होता तो गाड़ी बंगला खरीदने में ही बहुत सारा पैसा खर्च कर देता ये पागल इंसान और कोई नहीं इलॉन मस्क है जो कि आज वर्ल्ड की कई लीडिंग कमपनीज का मालिक है और आज इसकी नेट वर्थ है एक लाग चालीस जार करोड और ये सब उसके पागल पन उसके जित का ही नतीजा है क्योंकि बीड के साथ चलना तो बहुत आसान है पर पागल पन ही चाहिए बीड से हट कर कुछ करने के लिए जिस बंदे को कभी उसकी भारी आवाज की वजल से रेडियो से रिजेक्ट कर दिया गया था उसने जित पकड़ी और वो मुकाम आसिल किया जिसके कई लोग सिर्फ सपने ही देखते हैं जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ आमिताब बच्चन की उनकी पहली सुपर इट मूवी जंजिर आने से पहले उनकी सत्रा मूवी स्फलॉफ हो चुगी थी फिर भी उन्होंने अपनी जित नहीं चूड़ी और आखिर कर कामियाबी को भी इनके जित के आगे चुखना बढ़ा विराट कोली का भी एक ऐसा ही किस्सा है जो कि क्रिकेट की लिए उसका पागल पन उसकी जित को बया करता है 2006 की बात है विराट करनाटका में रंजी खेल रहा था और पहले दिन 40 रन बना कर वो नौट आउट रहा शामकोन के घर से खबर आई कि उसके पापा की डेथ हो गई है सबने एक्सपेक्ट किया कि विराट तुरंद घर के लिए निकलेगा कोश ने तो यहां तक डिसाइड कर लिया था कि उसकी जगा पर और कोन खेलेगा पर दूसरे दिन विराट बल्ला लेके स्पीच पे घड़ा था और इस हालात में उसने सेंचुरी लगाई और अपने टीम को जिता कर ही वो अंतीम संसकार के लिए निकल लिया इसे पागलपन नहीं तो और क्या कहेंगे लाखों में किसी एक के पास ही ऐसी जिद ऐसा पागलपन होता है और वही कुछ हटके कर जाता है दिन का 15-15 घंटा काम करने के लिए सिर्फ एनरजी नहीं बलकि उस काम को करने के लिए वो जिद वो पागलपन होना चीए क्योंकि ऐसे जिद दी ऐसे पागल लोग परसेंटेज में नहीं नमबस में होते है ऐसी एक जिद और पागलपन से भरी होई कहानी है दशरत माजी की चोकि अपनी पतनी को टाइम पर हॉस्पिटल ना पहुँचा पाए क्योंकि उनके गाव से हॉस्पिटल के पीचे एक बहुत बड़ा पहाड था और उसी वज़े से उनकी पतनी का तेहान्त हो गया बंदे को गुस्टा आ गया और इसी गुस्टे को उसने अपनी जिद में बदल दिया और इस बंदे ने केवल छैनी अतोडे से बाईस साल में पचपन किलोमेटर का पहाड दोड़ दिया ये पागलपन नहीं तो क्या है ऐसी जिद तब पैदा होती है जब दिल टूपता है कुछ लोग तो इसमें बिखर जाते है पर जो इस दर्द को इस गुस्से को जिद में बदल देता है उस बंदे को रोकना नामुम्किन है वो पागलपन ही है जब लोग ट्रिप्स प्लान कर रहे होते है और कोई बंदा अपना एंपार खड़ा करने के लिए प्लान्स बना रहा होता है जब सब नौकरी डूणने के चक्कर में होते है तब कोई पागल नौकरी देने की सोचता है और ऐसी पागल आगे जाके बिल गेट्स स्टीव जॉब्स बनते है ये पागल सक्सेस के लिए हमेशा भूके होते है ये कभी सैटिस्फाई नहीं होते यही पागलपन यही जिद ये ना तो इन्हें सोने देती है और ना ही रुखने देती है एक जिद्दी इंसान कभी भी शांत नहीं बैठेगा हजार बार फेलोगा वो पर उसकी जिद उसका पागलपन उसे और एक बार ट्राइ करने पर मजबूर करेगा और ये तब तक मजबूर करेगा जब तक सफलता इसके सामने गोटने ना टेकते और यही पागल इन्सान यही जिद्दी इन्सान इत्यास बना देता है यकीन नहीं आता तो हिस्ट्री उठा कर देख लो बला कौन बंदा एक हजार बार फ्रेणोंने के बाद भी कोशिश करना नहीं छोड़ता कोई पागल ही न और उसी कारण ये पागल जित्ती इंसान दुनिया को रोशन कर देता है जी हा मैं बात कर रहा हूं थॉमस अलवा एडिसन की 65 साल का एक बंदा जिसे अल्रेडी हजार बार रिजेट कर दिया गया था फिर भी उसने अपनी जित नहीं छोड़ी और केफसी जैसी होटल्स की चैन कड़ी कर दी जिस बंदे को अंग्रेजों ने उनके होटल में नहीं आने दिया उस बंदे ने जित पकड़ी और दुनिया का सबसे बड़ा होटल ताज बना दिया दोस्तों ये एक जित ही है जो एक नॉर्मल इंसान को अबनॉर्मल बनाती है और फिर ये abnormal लोग ऐसा कुछ कर जाते हैं जिसके बारे में normal लोग सोचने से भी डरते हैं इसलिए आपको जो भी अच्छा लगता है जो भी आप करना चाहते हो पागल बन जा उसके लिए और चान लगा तो उसे हासिल करने के लिए क्योंगी जब तक ये जित्य ये पागल पन आपके अंदर नहीं आएगा तब तक आप normal ही रहोगे और अगर normal रहके ही मरना है तो ऐसे ही जी हो पर abnormal बनना है तो जित्य और पागल बनना पड़ेगा वीडियो अच्छा लगा तो ही लाइक करना शेर करना और हमसे चुड़ने के लिए लीचे वाले लाल बटम को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरू करना दिस इस विल्पावर स्टार साइन गोप फो लड़ेग बाबाई